हेलो फ्रेंड्स, मैं सत्यजीत गायकवाड़ आपका फिर एक बार स्वागत करता हूँ। आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नई वीडियो जिसमें हम आज सीखने वाले हैं similarity. similarity लेसन का ये पार्ट थ्री है, यानी तीसरा वीडियो है। अगर आपने पहली दो वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी से जाकर उन्हें देख लीजिए। पिछली वीडियो में हमने देखा था कुछ थ्योरम्स जैसे कि बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम और एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। आज उनके ऊपर बेस होने वाला practice set 1.3 जिसके 1.2 जिसके पूरे एग्जाम्पल्स आज हम देखने वाले हैं। तो जल्दी से देर ना करते हुए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, India first social e learning platform यानी कि Noon Academy is here for you. Noon Academy क्या है क्या है यहाँ पर क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की पूरी की पूरी लाइव क्लासेस आपको मिलने वाली है। डेली फ्री लाइव क्लासेस, जी हाँ, free live classes till exam are done, free notes at the end of class आपको मिलने वाला है, एमसीक्यू एंड प्रिपरेटरी सेशंस, आपको एमएससीईटी या नीट की गाइडेंस भी आपको मिलने वाली है क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए। उसके बाद आपको मिलने वाला है अनलिमिटेड doubt clearing sessions, पूरी की पूरी बातें आपको मिलने वाली है बिल्कुल ही फ्री। कहाँ पर? Only on Noon Academy. तो जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से हम नून अकेडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और पूरी की पूरी लाइव क्लासेस का मजा लीजिए। ओके, तब तक के लिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं practice set 1.2, जिसमें पहला क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार, given below are some triangles and length of line segments identify in which figures ray PM is bisector of angle QPR। मतलब यहाँ कुछ डायग्राम्स दी गए हैं और उसमें जो रे है वो रे रे पीएम कौन से डायग्राम में बाइसेक्टर, एंगल बाइसेक्टर है ये हमें फाइंड आउट करना है। एंगल बाइसेक्टर है या नहीं है ये हमें फाइंड आउट करना है। तो पहला पहला वाला क्वेश्चन हम देख लेंगे यहाँ पर। तो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम आप लोगों को याद होगा। एंगल बाइसेक्टर थ्योरम क्या है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम में हमने क्या देखा था? अगर सपोज ये वाला एंगल बाइसेक्टर होगा, ये जो है ये वाला रे एंगल बाइसेक्टर है, तो इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो क्या आएगा, सेम आएगा। तो रेशो सेम है या नहीं है ये हमें सिर्फ और सिर्फ ये हमें फाइंड आउट करना है। क्या करना है, इन ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल है, P Q R, in triangle P Q R, पहले तो P Q upon Q P R ये वाला रेशो फाइंड आउट करना है। P Q upon P R ये वाला रेशो क्या है, ये वाला रेशो है सेवन अपॉन थ्री। क्या है, सेवन अपॉन थ्री। तो उसके बाद इसे देंगे इक्वेशन नंबर वन। उसके बाद हमें ये वाला रेशो फाइंड आउट करना है इन दोनों का, मतलब Q M upon R M, Q M upon R M, ये वाला रेशो क्या है, ये वाला रेशो है three point five upon one point five. Point निकाल देंगे हम, क्या होगा थर्टी फाइव अपॉन फिफ्टीन। तो Q M upon R M क्या हुआ, Q M upon R M, इसे सिंप्लीफाई कर देंगे। सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, थर्टी फाइव और फिफ्टीन है तो थर्टी फाइव एंड फिफ्टीन को क्या करेंगे, उसे डिवाइड करेंगे फाइव से, मतलब क्यू एम upon R M क्या बना, फाइव से डिवाइड, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, इक्वेशन टू बना हमारा यहाँ पर। तो ये दोनों वैल्यू जो है इक्वेशन वन एंड टू की दोनों राइट हैंड साइड कैसी है, इक्वल है। ये देखिए राइट हैंड साइड कैसी है, इक्वल। तो लेफ्ट हैंड साइड क्या बनेगी, लेफ्ट हैंड साइड इक्वल बनेगी, मतलब P Q upon P R, P Q upon P R is equal to Q M upon R M. अगर ऐसा है समझो, ये किससे लिखा, from equation one and two, from one and two. तो अगर समझो कुछ इस तरीके से है, इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो सेम है, तो ये जो है बीच में ये जो रे है ये क्या होगा, एंगल बाइसेक्टर होगा। किस थ्योरम के हिसाब से, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम के हिसाब से। Therefore, therefore P M is bisector of angle Q P R by angle bisector theorem. Okay, angle bisector theorem कुछ इस तरीके से हमें सॉल्व करना है। सेकंड क्वेश्चन इसमें देखेंगे हम। सेकंड क्वेश्चन क्या है, सिर्फ और सिर्फ हमें क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ रेशियो फाइंड आउट करना है। ये दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो इक्वल है या नहीं है ये हमें फाइंड आउट करना है। पहला वाला रेशियो है P R upon P Q, P R upon P Q is equal to P R है सेवन एंड पी क्यू है टेन, सेवन अपॉन टेन। तो दूसरा वाला रेशियो क्या है, दूसरा वाला रेशियो है आर एम, इसे नंबर वन दे देंगे, डिवाइड नहीं हो सकता। R M upon M Q, R M upon M Q is equal to, is equal to R M, value of R M six and value of M Q eight, two three ज़ा सिक्स एंड टू फोर ज़ा एट। इक्वेशन वन एंड टू से देखिए दोनों वैल्यू डिफरेंट है, दोनों वैल्यू डिफरेंट है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड इक्वल होगी या नहीं होगी, नहीं होगी। P R upon P Q is not equal to, is not equal to R M upon M Q. तो नॉट इक्वल के बाद ये अगर एंगल बाइसेक्टर होगा या नहीं होगा, तो नहीं होगा। अगर वैल्यू इक्वल है तो एंगल बाइसेक्टर है कह सकते हैं, अगर वैल्यू इक्वल नहीं होगी तो एंगल बाइसेक्टर नहीं कह सकते। मतलब P M is, P M is not a bisector of, not a bisector of angle Q P R. Okay, कुछ इस तरीके से ये वाले क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है। एकदम सिंपल क्वेश्चन है, एक मार्क के लिए आ सकता है। तो ऐसे कुछ इस प्रकार सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री आई होप आप सॉल्व कर सकते हो। उसका आंसर क्या आएगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड, तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हमें करना है कि whether N M is parallel to side R Q. हमें सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन देखना है और उसके लिए क्या ज़रूरी है वो ध्यान में रखना है। N M is parallel to R Q है या नहीं है ये फाइंड करना है। अगर सपोज ये पैरेलल है तो क्या होगा, अगर सपोज ये दोनों लाइंस पैरेलल है N M and R Q, ये दोनों पैरेलल है तो क्या होगा, ये दो, इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो इक्वल होगा। किस थ्योरम से, बीपीटी से। बीपीटी का यूज़ करके हम वो कह सकते हैं। अगर आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी, इससे पहली वाली तो देख लीजिए, वरना आपको ये पूरे के पूरे एग्जाम्पल समझ में नहीं आएंगे। अगर आपने थ्योरम अच्छे से कर लिए तो आपको ये एग्जाम्पल समझ में आ सकते हैं, इसीलिए पहली वीडियो देखिए और बाद में कंटिन्यू कीजिए। तो देखिए हम क्या कहेंगे यहाँ पर, यहाँ पर करेंगे ये दोनों रेशो जो है, ये रेशो इक्वल है या नहीं, ये हम फाइंड करेंगे। इक्वल होंगे तो लाइन पैरेलल होगी और इक्वल नहीं होगे तो लाइन पैरेलल नहीं होगी। तो देखिए इक्वल होने के लिए हमें क्या क्या ज़रूरी है, दोनों रेशो फाइंड करने के लिए क्या क्या ज़रूरी है। हमें ज़रूरी है पी एन, पी एन दिया गया है जी नहीं, पी एन दिया गया नहीं है। हमें दिया, हमें चाहिए एन आर, एन आर दिया गया है जी हाँ, एन आर दिया गया है। उसके बाद क्या फाइंड करना है, पी एन फाइंड करना है। पहले तो पी एन फाइंड करना है। P N is equal to क्या है पहले देख लेंगे। ये देखिए ये वाला जो सेगमेंट है ये है पी एन। पूरा सेगमेंट कौन सा है, पूरा है पी आर। उसमें से क्या निकाल दिया तो बचेगा पी एन, तो एन आर निकाल दिया तो पी एन बचेगा। मतलब पी आर में से क्या निकालना है, P R minus N R. Value of P R क्या है, ये देखिए यहाँ पर पी आर ट्वेंटी और उसमें से एन आर माइनस करना है, एन आर कितना है eight minus eight that is equal to twelve. मतलब पी एन की वैल्यू क्या मिली हमें, ट्वेल्व। ओके, तो कुछ उसी प्रकार हमें इधर पी एम पता है, पी एम कितना है फिफ्टीन, तो उसके बाद पी क्यू मालूम है पूरा का पूरा कितना है ट्वेंटी फाइव। उसके बाद एम क्यू मालूम नहीं है, मतलब पी क्यू में से क्या एम क्यू निकालना है, एम क्यू क्या करना है फाइंड करना है। तो M Q is equal to क्या बनेगा, M Q is equal to P Q, पूरा का पूरा क्या है पी क्यू, उसमें से क्या बाजू में निकालना है, माइनस क्या करना है पी एम, माइनस पी एम क्या बचेगा, P Q minus P M करने के बाद क्या बचेगा, एम क्यू बचेगा। मतलब P Q value of P Q क्या है twenty five minus value of P M क्या है फिफ्टीन, कितना बचा, बचा टेन, मतलब वैल्यू ऑफ एम क्यू क्या बनी टेन। अब देखिए अब दोनों रेशो हम फाइंड कर सकते हैं। अब क्या कर सकते हैं, दोनों रेशो फाइंड कर सकते हैं। क्या करेंगे, ये P N upon N R करेंगे। पहले तो P N upon N R ये वाला रेशो पहले फाइंड आउट कर लेंगे कितना होगा। तो, तो पी एन कितना है, पी एन है ट्वेल्व या और एन आर कितना है, एन आर है एट, ट्वेल्व अपॉन एट, फोर से डिवाइड करेंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा eight, three by two. P N upon N R कितना है three by two, P N upon N R, equation one दे देंगे। और इधर का रेशो जो है ये वाला इन दोनों का, मतलब P M upon M Q, P M upon M Q is equal to क्या बनेगा fifteen upon ten, fifteen upon value of P M fifteen है, एम क्यू टेन है, मतलब फिफ्टीन अपॉन टेन, फाइव से डिवाइड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन। यहाँ पर भी P M upon M Q की वैल्यू क्या मिली, P M upon M Q is equal to three by two, equation second. तो कुछ इस तरीके से हमें क्या कह सकते हैं हम, दोनों वैल्यू कैसी है three by two, three by two, दोनों वैल्यू इक्वल है, मतलब राइट हैंड साइड इक्वल तो लेफ्ट हैंड साइड भी क्या होगी, इक्वल होगी। From one and two, from वन एंड टू क्या कह सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड क्या है, P N upon N R, पहले इक्वेशन की left hand side is equal to P M upon M Q, दूसरे इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड, ये दोनों क्या है, इक्वल है। दोनों इक्वल है मतलब क्या, देयरफॉर अगर रेशो इक्वल है तो लाइन पैरेलल है, उसे कहेंगे कन्वर्स ऑफ बीपीटी। ओके, अगर रेशो इक्वल है तो लाइन पैरेलल है, लाइन पैरेलल है तो रेशो इक्वल है। तो लाइन कौन सी है, N M, therefore N M is parallel to R Q. The reason is converse of, converse of BPT. Converse क्यों लिया है यहाँ पर, ये भी बात ध्यान में रखना है। अगर रेशो इक्वल है और उसके बाद हम लाइन पैरेलल दिखाते हैं तब, तब यूज करेंगे कन्वर्स, और इससे उल्टा अगर लाइन पैरेलल पहले दिखाई और रेशो इक्वल बाद में लिया तो उसे रीजन देंगे बीपीटी। ओके, तो ये ध्यान में रखना है, ये पैरेलल है या नहीं है हमें बताना था और उसका रीजन देना था, ये वाला हो गया उसका रीजन ये converse of BPT. Okay, I hope ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे देखेंगे, आगे है एक एंगल बाइसेक्टर थ्योरम के ऊपर डिपेंड है एग्जाम्पल। कौन सा एग्जाम्पल है देखिए, तो ये वाला एग्जाम्पल है, in triangle M N P N Q is a bisector of N दिया गया है। ये वाला पहले लिख लेंगे, क्या दिया गया है, in triangle, in triangle M N P, triangle M N P जो है उसमें क्या है, उसमें एन क्यू जो है, N Q is a bisector, N Q is a bisector of angle N, ऐसे कुछ हमें दिया गया है। तो क्या करेंगे, तो हम एंगल बाइसेक्टर थ्योरम का यूज करेंगे। Therefore by, by angle bisector theorem, किसका यूज करेंगे, एंगल बाइसेक्टर दिया गया है तो उसी का थ्योरम यूज करेंगे ना, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। तो एंगल बाइसेक्टर का थ्योरम क्या कहेगा, इन दोनों का जो रेशो है वो इन दोनों के रेशो के बराबर होगा। मतलब कि पी एन जो है या यानी एन पी, पी एन जो है पहली साइड, उसका रेशो किसके साथ, upon N M, P N upon N M या M N, P N upon M N, ये दोनों साइड, ये दोनों का रेशो, और इज इक्वल टू, इक्वल होगा किससे इक्वल होगा, इन दोनों के रेशो से, यानी कि पी क्यू और एम क्यू, यानी कि पी क्यू या Q P, Q P M Q, Q P upon M Q. Okay, Q P क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पर क्यू पी दिया गया है, पी क्यू और क्यू पी एक ही है तो कुछ भी ले सकते हैं। देयरफॉर अगर ये रेशो इक्वल है, वैल्यू पुट करना है, P N, value of P N क्या है, वैल्यू ऑफ पी एन है seven upon value of M N, M N क्या है, एम एन है five is equal to Q P, find out करना है, एज इट इज रखेंगे, अपॉन एम क्यू क्या दिया गया है, एम क्यू है टू पॉइंट फाइव, एम क्यू क्या है टू पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर हमें ध्यान में रखना है एक बात, यहाँ पर क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, सिर्फ क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यानी कि सेवन मल्टीप्लाइड बाय टू पॉइंट फाइव, और उसके बाद राइट हैंड साइड में क्या होगा, फाइव मल्टीप्लाइड बाय QP। अब क्या करेंगे, 7 मल्टीप्लाइड बाय 2.5 कितना आएगा, 17.5। जी हाँ, 17.5। अगर आपको यहाँ पर रफ में करना है तो रफ में करके देख सकते हैं। 7 मल्टीप्लाइड बाय 2.5 कितना आएगा, 17.5 is equal to 5 multiplied by Q P. तो 5 इधर आएंगे, अरे लेफ्ट हैंड साइड में 5 को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई है तो इधर आकर डिवाइड बन जाएगा, divided by 5। 17.5 divided by 5 is equal to क्या आएगा यहाँ पर, क्यू पी। तो आंसर कितना आया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ओके, बचा कितना, 2 पॉइंट देंगे, 25 हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा twenty five. Q P, value of Q P क्या बनी, 3.5। तो कुछ इस प्रकार हमें ये वाला क्वेश्चन फाइंड आउट करना था, फाइंड क्यू पी करना था। Q P is equal to क्या मिला, answer is Q P is equal to 3.5। बस कुछ इस प्रकार से ये वाले क्वेश्चन हमें फाइंड करना है। ओके, इसके आगे देखेंगे, आगे है ये वाला क्वेश्चन एकदम इजी है, दो तीन स्टेप में इसका आंसर मिल जाएगा। Measure of some angles in the figure are given, measurements of some angles, ये वाला जो एंगल है 60 डिग्री और ये वाला एंगल 60 डिग्री, तो ये जो रेशो है ये इक्वल प्रूव करना है। तो रेशो के लिए क्या होना ज़रूरी है वो देखेंगे पहले। ये प्रूव करने के लिए, यानी इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो, ये इक्वल प्रूव करने के लिए लाइन पैरेलल होना ज़रूरी है। और लाइन पैरेलल होने के लिए तीन टेस्ट रहती है, alternate angle test, corresponding angle test, interior angle test. तो यहाँ पर जो एंगल है वो करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स जो है वो क्या करेंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट प्रूव करेंगे। देयरफॉर देखेंगे यहाँ पर एंगल जो है from figure, from figure angle A P Q जो है, angle A P Q is equal to angle P B C because each of 60 degree. Okay, अगर करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल रहे, इक्वल हुए, कॉन्ग्रुएंट हुए, तो क्या होगा, लाइन पैरेलल होगी। Therefore, therefore P Q is parallel to B C, P Q is parallel to B C. Angle are corresponding angles, तो टेस्ट कौन सी है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स टेस्ट। कौन सी टेस्ट यूज की हमने, करस्पॉन्डिंग एंगल्स टेस्ट। तो कुछ इस तरीके से देखना है, करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट यूज करिए। अगर लाइन पैरेलल है, ये देखो ये दोनों अगर पैरेलल है तो ये रेशो अपने आप इक्वल बन जाएगा। कौन सा थ्योरम है वो, basic proportionality theorem. Therefore by BPT, basic proportionality theorem, ratio क्या बनेगा, कौन सा ratio, AP upon PB, AP upon PB, AP upon PB is equal to AQ upon QC and hence proved. Okay done. कुछ इस प्रकार से हम ये प्रूव करना था, तीन चार स्टेप में हमारा आंसर मिल गया। ओके, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। देखिए, in trapezium A B C D side A B is parallel to P Q and side P Q is parallel to D C, यानी तीनों साइड क्या है, पैरेलल है। हमें क्या दिया गया है, ए पी दिया गया है। ए पी कितना है, 15। ए पी कितना है, 15। पी डी दिया गया है कितना है, 12। क्यू सी दिया गया है कितना है, 14। तो फाइंड करना है बी क्यू, तो यहाँ पर ये फाइंड करना है। तो यहाँ पर ए बी, पी क्यू और डी सी तीनों लाइन क्या है, पैरेलल है। पहले तो वो लिख लेंगे। थ्री पैरेलल लाइंस की प्रॉपर्टी याद करो, पिछले वीडियो में बोला था मैंने। थ्री पैरेलल लाइंस, लाइन, अ, या साइड, साइड कहेंगे A B is parallel to P Q and P Q is parallel to D C. Therefore property of three parallel lines by, by property of three parallel lines. क्या है प्रॉपर्टी? प्रॉपर्टी कुछ इस तरीके से, अगर तीन लाइंस पैरेलल है, अगर समझो तीन लाइंस पैरेलल है और ऐसी दो ट्रांसवर्सल्स है, तो इसके बीच ये जो दो पार्ट्स है और ये वाले दोनों पार्ट्स, इन दोनों का रेशियो इक्वल रहता है। इसे हम इंटरसेप्ट कहते हैं। Ratio of intercepts are equal, मतलब कि यहाँ पर इंटरसेप्ट कौन सा है, ए पी, उसके नीचे पी डी, यहाँ पर इंटरसेप्ट है बी क्यू, उसके नीचे है क्यू सी, इन चारों का रेशियो क्या होगा, इक्वल होगा। देयरफॉर रेशियो क्या बनेगा, equal. A P upon P D, ये वाला रेशियो किससे इक्वल होगा, equal to B Q upon Q C, इस रेशियो से इक्वल बनेगा। मतलब क्या, मतलब इसमें अब क्या करना है, वैल्यू पुट करना है और सॉल्व करना है। वैल्यू क्या है, A P, value of A P, A P is equal to 15, P D है 12 इज इक्वल टू, उसके बाद बी क्यू फाइंड करना है, एज इट इज रख देंगे, अपॉन क्यू सी क्या है 14। क्या करना है देखिए, 3 से डिवाइड कर सकते हैं हम इसे, क्या थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब क्या होगा यहाँ पर 15 और 12 इन्हें डिवाइड किया 3 से तो फाइव अपॉन फोर मिला, तो five multiplied by fourteen, cross multiplication करेंगे, five multiplied by fourteen is equal to four multiplied by B Q, that is equal to, fourteen five ज़ा seventy is equal to four into B Q, four B Q. Okay, अब क्या होगा, अब यहाँ पर हमें मिलेगा, बी क्यू का आंसर, यानी कि 4 जो है वो डिवाइड में चला जाएगा, seventy upon four is equal to B Q. अब इसका सोल्यूशन कैसा है, 70 को डिवाइड करना है 4 से, फोर वन ज़ा फोर, बचा कितना 3, नीचे 0, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, बचा कितना 2, पॉइंट ले लेंगे, उसके आगे 0 ले लेंगे, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, कितना आया आंसर 17.5। What is value of B Q?
BQ कितना है, BQ is equal to 17.5, ये है हमारा आंसर। ओके, तो कुछ इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन हमें सॉल्व करना था। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। उसके आगे, आगे है एक और एंगल बाइसेक्टर थ्योरम का example. Find QP using given information in the figure. अभी अभी जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किया कुछ उसी प्रकार सॉल्व करना है। क्या करना है, ये जो है N Q is angle bisector of angle M N P, N Q is bisector of, N Q is bisector of angle N, N लिख दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। तो क्या होगा, बाय एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, किसका यूज करेंगे, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम का यूज करेंगे। तो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम क्या है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम कुछ इस प्रकार है कि इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो इक्वल होता है, मतलब N M, therefore N M upon N M upon N P is equal to M Q upon Q P. क्या करेंगे, वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, पुट करेंगे, 25 upon 40 is equal to 14 upon Q P मालूम नहीं है, क्यू पी फाइंड आउट करना है, एज इट इज रख देंगे, डिवाइडेड बाय फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी। उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लिकेशन फाइव इंटू क्यू पी, फाइव इंटू क्यू पी, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन फोर्टीन इंटू एट इज इक्वल टू फोर्टीन इंटू एट। तो क्या होगा, आंसर क्या मिलेगा, आंसर देखिए फोर्टीन इंटू एट क्या बनेगा, एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट वन ज़ा एट प्लस थ्री इलेवन, वन हंड्रेड ट्वेल्व। यहाँ पर five into Q P as it is. तो क्यू पी का आंसर क्या आएगा, Q P is equal to one hundred twelve upon five. कितना आएगा आंसर, फाइव टू ज़ा टेन, उसके बाद फिर से एक बार फाइव टू ज़ा टेन, उसके बाद बचा क्या देखिए यहाँ पर one hundred twelve divide by five, five to ज़ा टेन, नीचे एक और टू लिया, फाइव टू ज़ा टेन, बचा कितना टू, बचा टू, पॉइंट लिया, जीरो दिया यहाँ पर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू पॉइंट फोर, ट्वेंटी टू पॉइंट फोर, Q P is equal to twenty two point four. कुछ इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है। उसके आगे देखेंगे, आगे एक और एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, यहाँ पर भी एंगल बाइसेक्टर थ्योरम यूज करना है। तो आई होप ये वाला क्वेश्चन तो आप डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हैं। अभी दो दो को दो क्वेश्चन हमने देखे एंगल बाइसेक्टर थ्योरम के, इस वाले क्वेश्चन में ये वैल्यू फाइंड आउट करना है। सेम, सेम मेथड अभी अभी जो किया हमने, तो इसका आंसर आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। क्या करना है, फाइंड एल टी। जो जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं हर एक ने अपना ये क्वेश्चन सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। तो उसके बाद हम देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ये भी एंगल बाइसेक्टर थ्योरम पे डिपेंड है, लेकिन ये हम सॉल्व करेंगे। देखिए क्या है, यहाँ पर दिया गया है in triangle A B C B D is the bisector, B D is the bisector of angle A B C. वो हम पहले लिख लेंगे, B D is bisector of angle A B C. तो फाइंड क्या करना है, फाइंड एक्स करना है, सिंपल, ज़्यादा कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, सिर्फ और सिर्फ एंगल बाइसेक्टर प्रॉपर्टी लिखना है। Therefore by angle bisector theorem, by angle bisector theorem क्या कहेंगे, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम क्या कहता है कि इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो सेम होता है, मतलब x यानी कि पहले लिखेंगे A B upon B C, A B upon B C is equal to A D upon D C, A D upon D C. तो उसके बाद वैल्यू पुट करेंगे, value of A B is x, B C is x plus five is equal to, दूसरी वैल्यू क्या है, A D x minus two है, x minus two upon D C क्या है, एक्स प्लस टू। तो इसका क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, x multiplied by in bracket x plus two is equal to, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन क्या होगा, x minus two multiplied by x plus five, cross multiplication करना है और उसके बाद क्या करना है, उसके बाद एक्स मल्टीप्लाइड बाय एक्स क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा। उसके बाद फिर से एक्स मल्टीप्लाइड बाय टू क्या आएगा, प्लस टू एक्स आएगा, इज इक्वल टू यहाँ पर x multiplied by x, x square आया, उसके बाद x multiplied by five plus five x आएगा, उसके बाद ये minus two multiplied by x minus two x आएगा, और फिर से minus two multiplied by plus five तो minus plus minus two five ज़ा टेन। तो कुछ इस तरीके से x square x square cancel हो जाएगा, x square x square cancel, बचा क्या, बचा यहाँ पर टू एक्स बचा is equal to five x minus two x that is three x minus ten as it is. अब क्या करेंगे, ये जो टू एक्स है ये थ्री एक्स इधर लाएंगे, three x minus ten as it is रख देंगे। ओके, तो two x minus three x क्या आएगा, माइनस एक्स, तो minus x is equal to minus ten, तो माइनस माइनस कैंसिल कर देंगे, एक्स इज इक्वल टू क्या बनेगा, ten, x is equal to ten is the answer. क्या करना था हमें, find the value of x, x is equal to ten, क्या मिला, x is equal to ten मिला। सिंपल क्वेश्चन था, एकदम कुछ सोचने वाली बात नहीं थी ज़्यादा, खाली सिर्फ और सिर्फ हमने क्या किया, जो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम है उसकी जो प्रॉपर्टी है यहाँ पर लिख दी, वैल्यू पुट की और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके सॉल्व कर दिया, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। तो देखिए आगे, आगे यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है। अब एक्टिविटी भी आपको एग्जाम के जो सोचेंगे एग्जाम के बारे में तो एक्टिविटी भी बहुत ज़रूरी है, एक्टिविटी भी एग्जाम में आपको पूछी जाती है। तो देखेंगे यहाँ पर क्या बताया गया है, सिंपल, ज़्यादा कुछ सोचना, सोचने की बात नहीं है, ज़्यादा कुछ भी यहाँ पर ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो जो यहाँ पर दिया गया है उससे आप सोचेंगे। P Q is parallel to D E कहाँ पर है वो पहले देख लेंगे। पी क्यू ये देखिए यहाँ पर is parallel to D E, ये देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर दिया गया है एक्स पी, एक्स पी ये वाला सेगमेंट, उससे आगे क्या है पी डी, तो नीचे पी डी लिख देंगे। यहाँ पर दिया गया है क्यू ई, ये देखिए यहाँ पर, उसके ऊपर क्या है एक्स क्यू है, तो यहाँ पर एक्स क्यू लिख देंगे, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम दिया गया है। तो उसके बाद ये वाला पहला, पहला ब्रैकेट जो है P Q is parallel to D E दिया गया है यहाँ पर, देखिए P Q is parallel to D E given दिया गया है, यानी गिवन, यहाँ पर भी फिर एक बार गिवन, यानी कि ये वाला पार्ट भी दिया गया है, देखिए यहाँ पर।
तो उसके बाद जैसे कि ऊपर ये वाला रेशो हमने लिखा तो नीचे ये वाला रेशो लिख देंगे, तो क्या होगा इससे, R Q R is parallel to E F. Q R कहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पर, is parallel to E F, ये यहाँ पर। तो ये दोनों रेशो एक्स क्यू और Q E, X Q upon Q E, ये ratio X R upon R F से इक्वल होगा, X R upon R F. तो इसे भी हम क्या कहेंगे, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, बराबर। तो उसके बाद इक्वेशन वन फ्रॉम वन एंड टू यहाँ पर लिखा गया। देखिए वन एंड टू की कंपैरिजन कीजिए, वन एंड टू में क्या है, क्या दिया गया, X Q upon Q E common है, उसे बाजू में निकल फेंकिए। X Q upon Q E equal है मतलब बची हुई वैल्यू भी इक्वल होगी, बची हुई वैल्यू यानी X P upon P D is equal to X R upon R F. तो कुछ इस तरीके से हमने ये वाली कोई भी ज़्यादा सोच सोचे हुए, बिना ज़्यादा सोचे हमने ये एक्टिविटी जो है वो सॉल्व कर दी यहाँ पर। तो कुछ इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है, ज़्यादा सोचने की बात आपको यहाँ पर बिल्कुल ही सोचने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। तो देखिए उससे आगे एक लास्ट क्वेश्चन है, वो भी हम यहाँ पर देख लेंगे। देखिए क्या है, in triangle in triangle A B C ray B D bisect angle A B C, ray B D bisect angle A B C and ray C E bisect angle A C B. तो पहले तो ये कि यहाँ पर हमें डायग्राम ड्रॉ करनी होगी, क्या करनी होगी, diagram draw. A B is congruent to A C, कुछ इस तरीके से। क्या है ये ट्रायंगल ए बी सी। तो ये ए बी सी में यहाँ पर क्या दिया गया है, A B is congruent to A C, यानी दोनों साइड क्या है इक्वल है, ये वाली दोनों साइड। तो उसके बाद ray B D bisect angle A B C, A B C इसका बाइसेक्टर कौन सा है, बी डी, और ए सी बी का बाइसेक्टर कौन सा है, सी ई, सी ई ये वाला बाइसेक्टर है। सी ई जो है वो बाइसेक्टर किसका है, वो है बाइसेक्टर एंगल ए सी बी का। तो हमें प्रूव क्या करना है, prove that E D is parallel to B C. E D ये वाला जो सेगमेंट है ई डी, ये पैरेलल है किसे, बी सी से पैरेलल है, ये हमें प्रूव करना है। तो क्या करेंगे, पहली बात तो ये, तो हमें क्या करना है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम यूज करना है। इन ट्रायंगल ए बी सी, देखिए in triangle A B C B D bisect angle A B C, B D bisects angle A B C. तो यहाँ पर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम यूज करना है, therefore by angle bisector theorem, angle bisector theorem क्या होगा, देखिए यहाँ पर देखिए ये बी डी जो है ये एंगल बाइसेक्टर है, तो बची हुई दोनों साइड कौन सी है, side A B and B C, उनका रेशो लेंगे A B upon B C is equal to A D upon D C बन जाएगा। देखिए यहाँ पर A D upon D C कुछ इस तरीके से, देखिए ये यहाँ पर ये एंगल बाइसेक्टर है, इन दोनों का रेशियो लिया और इन दोनों का रेशियो लिया। ओके, तो A B upon B C is equal to A D upon D C, equation one देकर छोड़ देंगे। उसके बाद दूसरा बाइसेक्टर कौन था, C E bisect angle A B C, C E bisect angle A C B. तो देखिए कुछ यहाँ पर इस तरीके से ये वाला ट्रायंगल है, ये वाला एंगल बाइसेक्टर है, इन दोनों का रेशियो लेंगे और इन दोनों का रेशियो लेंगे। Okay, by therefore by angle bisector theorem, angle bisector theorem क्या करेंगे, इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का मतलब A C and B C, A C upon B C is equal to बचा क्या, A E and E B, A E upon B E, A E upon E B लिख देंगे, कोई बात नहीं। इक्वेशन सेकंड। अब देखिए यहाँ पर इक्वेशन वन एंड टू में क्या देखा, यहाँ पर देखिए हमें दिया गया है कि A B is congruent to A C, A B is congruent to A C, ये क्या दिया गया है, दिया गया है, यानी कि गिवन पार्ट है। तो देखिए ये देखिए ए बी और ये देखिए ए सी क्या है, इक्वल है, और उसके बाद ये नीचे बी सी, बी सी तो पहले से कॉमन है, यानी कि ये पूरी लेफ्ट हैंड साइड क्या है, इक्वल है। और अगर लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो ये वाली राइट हैंड साइड भी क्या होगी, इक्वल होगी। राइट हैंड साइड मतलब क्या कि A D upon D C is equal to A E upon E B. अब डायग्राम में देखिए ए डी अपॉन डी सी ये दोनों parts is equal to A E upon E B. ऐसी कंडीशन कब बनती है, ऐसी कंडीशन बनती है जब हमें पैरेलल लाइन दी जाती है, यानी कि इसका मतलब है कि ई डी जो है वो बी सी से पैरेलल है, देयरफॉर ई डी जो है is parallel to B C, इसे हम कहेंगे कन्वर्स ऑफ बीपीटी। रीजन क्या है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी, यानी जब रेशो इक्वल होता है, रेशो इक्वल होता है तब हम क्या करते हैं, लाइन पैरेलल लेते हैं, उसे हम कहते हैं कन्वर्स ऑफ बीपीटी। अब लाइन पैरेलल जो दिखाई गई है वो किससे दिखाई गई है, from one and two. Okay, ratio equal दिखाया गया है from one and two and line parallel because of converse of BPT. तो कुछ इस तरीके से आपको ये पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना था, जो कि हमने यहाँ पर सॉल्व कर दिया। तो आई होप ये पूरा का पूरा वीडियो जो है, पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है आपको, या कोई भी शिकायत है, या कोई कुछ पार्ट समझ में नहीं आया, तो कमेंट बॉक्स में वो पार्ट हम मुझे हम बता सकते हैं आप। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, पूरा का पूरा समझ में आया, तो आप इससे इसके वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगले टॉपिक में हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.